हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। मैं सीमा Lakshmi garden से। आप ये फ्लावर फ्लावर्स देख रहे होंगे, कितने खूबसूरत, कितने प्यारे वाइट और येलो शेड में है। बिल्कुल सोचिए बसंत बाहर आ गई है इन पेड़, इन फ्लावरों को देख के मैं तो बहुत ही खुश हो गई। और इसको एनुअल क्रिसेंथेमम कहते हैं। ये थोड़ा लेट spring सीज़न में फ्लावरिंग करता है वाला। Chrysanthemum तो जो हम, मैंने आप लोगों को एक वीडियो बना के दिखाया था, वो तो खिल चुका है, दोबारा उसमें फ्लावरिंग होगी, लेकिन ये ये spring सीज़न का सबसे बेस्ट फ्लावर प्लांट है chrysanthemum. तो मैंने बहुत सारे इसके प्लांट लगाए हुए हैं, उस सब में बर्ड्स देखिए कितनी हेल्दी हेल्दी बर्ड्स आई हुई हैं और बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट लगता है। इसमें कितनी फ्लावरिंग हुई है, बहुत सुंदर से फ्लावर लगते हैं, बहुत खूबसूरत और बहुत ही मतलब इसका फ्लावर जो है बहुत दिन तक रहता है। ये नहीं कि सुबह खिला शाम को ख़त्म या या दो दिन के बाद ख़त्म, ये बहुत देर से खिला हुआ है, बहुत दिन हो गए इसके खिले हुए और डेली एक आधे फूल खिल जाते हैं और मुझे बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए पॉलीथीन के बैग में मैंने लगा दिया था, छोटा सा था। और इसको मेरे बहुत सारे फ्रेंड पूछते हैं कि कैसे अपने प्लांट को घना करें, कैसे खूब बुशी बनाए। देखिए कितना घना, कितना बुशी और कितना खूबसूरत मेरा प्लांट है। तो इसको मैं जब पाँच छः इंच का प्लांट हो जाए तो उसको पिंच कर दीजिए, कट कर दीजिए ऐसे। तो जब कट कर देंगी तो ब्रांचेस किनारे किनारे से देखिए इसमें कितनी निकली हुई, किनारे किनारे से ब्रांचेस निकल आती हैं और ये प्लांट घना हो जाता है। तो वैसे ही एक ही सिंगल डंडी वाला प्लांट रह जाता है तो देखने में कम अच्छा लगता है। एक देखिए ये वाला ये वाला भी chrysanthemum है। आ, मैंने एक टमाटर का पेड़ लगाया हुआ है, इसी में साथ में मैंने लगा दिया था। इसमें भी कितनी सारी बर्ड आई हैं, बस खिलने वाला है। एक हफ्ते के अंदर इसमें सारी फ्लावरिंग हो जाएगी। और ये एक, एक और दूसरा मैं आपको दिखा रहा, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही हेल्दी मैंने लगा दिया था। इसमें भी इतनी सारी बर्ड्स आई हुई हैं, आप देखिए कितना सुंदर, कितनी एक एक बहुत सारी सारी देखिए देखिए कितनी सारी बर्ड्स लगी हुई हैं। और बस ये जब सब पूरे खिल जाएंगे तो इतना खूबसूरत लगेगा मेरा गार्डन। तो बहुत सारी ये इसमें बर्ड आई हैं और कितना देखिए कितनी ज़्यादा ज़्यादा ब्रांचेज हैं, क्योंकि मैं पिंच कर देती हूँ जब भी कोई पाँच छः सात इंच का प्लांट होता है तो मैं इसको कट कर देती हूँ बिना थोड़ा कट करने में वो तो दुख तो लगता है कि बड बड भी आ जाती है तो मैं काट देती हूँ और इस जिससे क्यों घना हो जाता है। देखिए साइड साइड में कितनी सारी कितनी सारी इसमें ब्रांचेस आ गई हैं और हर ब्रांच में बर्ड लगी हुई है, ऐसी कोई ब्रांच नहीं जिसमें बर्ड्स ना लगी हों हुई हों, तो इसलिए बुशी हो जाता है। और खाद वाद मैं एक और आपको प्लांट दिखा रही हूँ, सब मैं अलग अलग जगह पे मैंने लगा रखे हैं। ये देखिए ये मैंने अलग गमले में लगा रखा है, इसमें तो बस फूल निकलने वाले हैं, देखिए कितने खुलने वाला है और कितने सारे कितने बढ़िया फ्लावरिंग इसमें होगी, बहुत खूबसूरत इसमें लगे।
इसी में मैंने मैरीगोल्ड का लगा दिया था, मैंने आपको एक वीडियो बना के दिखाया भी था तो मैंने दो तीन तरीके के इसमें फ्लावर प्लांट लगा दिए थे। और तो इसमें इसको भी मैंने एक एक प्लांट ला के छोटा सा लगा दिया था। तो मैं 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 सोच रही थी कि हो सकता है ये ना चल पाए, लेकिन इतना बढ़िया इसकी ग्रोथिंग हुई है। हर में ऐसी, ऐसा कोई ब्रांच नहीं जिसमें बर्ड ना आई हो। सब में बर्ड लगी हैं, बस सब फूल खिल जाएँगे, कितने खूबसूरत लगे। मैं तो ये सोच सोच के हैरान हो जाती हूँ, कितने सुंदर कोई भी मैं पौधा लगा देती हूँ, इतना हेल्दी चलता है, क्योंकि खाद पानी जो मैंने अपने वीडियो में आप लोगों को दिखाई है जो ये देखिए, और और मैंने एक छोटी सी बॉटल है, देखिए, छोटी सी बॉटल है। आप लोग सोचते होंगे छोटी सी बॉटल में कैसे पेड़ उग जाता है, लेकिन उग जाता है। ये देखिए, इसमें भी कितनी सारी हर हर एक में, हर एक ब्रांच में बर्ड आई है। किनारे किनारे सब चाहे जितनी देख लीजिए सब। और ए, एक देखो पॉली बैग में मैंने दिखाया था आपको, पॉली बैग ये रखा हुआ है, अमेज़न वाला पॉली बैग। मैं मैंने इसको उल्टा करके लगा दिया तो ब्लैक कलर का दिख रहा। और इसमें देखिए सारी बर्ड्स आई हुई हैं, कितनी सारी इसमें, और बहुत हेल्दी प्लांट है। बस इसमें चाय की पत्ती की खाद, सरसों खली की खाद पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में, और लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं देती रहती हूँ अपने सारे प्लांट्स में। और तो इतनी ग्रोथिंग बढ़िया है। और इतने जब मैं वेट कर रही हूँ एक प्लांट में जो मैंने अभी आपको दिखाया है, एक प्लांट में तो फ्लावरिंग हो गई, बाकी बस सब आने वाली हैं। तो मैं एक साथ आपको वीडियो बना के दिखाऊँगी पूरे प्ला पूरे पौधों का।
मैं वापस आ गई अपने ये न्यू प्लांट के पास, वही जो अब मैंने आपको फ्लावरिंग बाद दिखाया था। तो मैं जितने सारे प्लांट लगाए हैं, सात आठ प्लांट लगाए हैं अलग अलग तो अलग अलग सब रखे हैं। तो इसमें बस ये पता नहीं कैसे इसमें सबसे पहले फ्लावरिंग हो गई, लेकिन लगाए तो मैं सब साथ में ही थे, लेकिन हो सकता है इसका पॉट बड़ा हो, इसमें बढ़िया सी खाद मिल गई हो, ये भी थी। इसका भी पॉट इतना ही बड़ा है, बस इसमें भी तो देखिए बस निकलने वाला है, ये ये देखिए खिलने वाला है। और बहुत खूबसूरत एनुअल chrysanthemum लगता है। आप लोग भी लगाइए, इस बार नहीं तो अगले सीज़न में ज़रूर लगाइएगा। मैं आप लोगों को वीडियो बना बना के डालती दिखाती रहूँगी। और खाद पानी बस लिक्विड फर्टिलाइज़र आप डालती हूँ, और लिक्विड फर्टिलाइज़र तो दो दो तीन तीन दिन के अंदर में जहाँ सूखता है मैं डाल देती हूँ, और बेस्ट इसकी ग्रोथिंग होती है। और आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। और ऐसे ही सुंदर सुंदर से फ्लावर प्लांट लगाते रहिएगा, अपने गार्डन को खूबसूरत बनाते रहिएगा। धन्यवाद।